Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल thapatechnical पे। बताना चाहूँगा आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज इस एक वीडियो में मैं आपको कंप्लीट axios इन 15 मिनट्स के अंदर बताने वाला हूँ। तो ऑलराइट गाइस, बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what is axios, तो क्या है axios? देखिए गाइस, axios एक लाइट वेट पैकेज है, एनपीएम पैकेज है, जिसकी मदद से अब आप एचटीटीपी रिक्वेस्ट कर सकते हो इन एनी JavaScript लाइब्रेरी, चाहे वो आपका रिएक्ट हो, एंगुलर हो, चाहे वो आपका व्यू हो। तो इसका सिंपल मतलब यही हुआ कि गाइस अगर आपके पास कोई एपीआई का लिंक है एंड अगर आपको उसका डेटा चाहिए देन आप axios का यूज़ कर सकते हो। ठीक है। एंड गाइस हम axios की मदद से बहुत easily asynchronous HTTP request कर सकते हैं to the rest end point. इसका मतलब ये कि हम इसमें कर्ल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। एंड एकदम सिंपल सेंटेंस में मैं आपको बताऊं तो axios का मतलब है फेच एपीआई या फेच मेथड का अपग्रेडेड वर्जन, दैट्स इट। हम जब भी JavaScript में काम करते हैं, चाहे वो रिएक्ट हो चाहे किसी में भी हो, हमने फेच मेथड का यूज़ किया, राइट। फेच एपीआई हमने कॉल की है, तो बस अब फेच एपीआई के बदले हम axios यूज़ करेंगे क्योंकि ये उसका एक अपग्रेडेड वर्जन है। इन रियलिटी नहीं, लेकिन हम बोल सकते हैं। ऑलराइट गाइस, अब हमें ये देखना है कि what is the advantages of using Axios. जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस, 90% पहले हम फेच मेथड यूज़ करते थे। तो जब भी हम फेच एपीआई कॉल करते हैं या फेच मेथड की मदद से एपीआई को कॉल करते हैं तो पहले हमें एक रेस्पॉन्स मिलता है एंड देन उस रेस्पॉन्स को हम जेसन फॉर्मेट में पास करते हैं या कन्वर्ट करते हैं ताकि हम उस डेटा को रीड कर सके, राइट। तो दो लाइन्स यहाँ पे हमें लग रहा है। बट इन axios गाइस जब हम एपीआई को कॉल करते हैं तो उसका जो डेटा हमें मिलता है बाय डिफॉल्ट जेसन फॉर्मेट में रहता है। तो गाइस वो जो रेस्पॉन्स हमें मिला उसको जेसन में पास करने की हमें बिल्कुल नीड नहीं है। उसके अंदर एक डेटा फोल्डर होता है, उसमें हम डायरेक्टली सारा डेटा गेट कर सकते हैं। तो ये बहुत ईजी है कि एक लाइन में हमारा काम हो जा रहा है। दूसरा सबसे मेजर एडवांटेज इसका ये है कि with the help of Axios guys हम सारे एचटीटीपी मेथड्स का कॉल कर सकते हैं। इसका मतलब चाहे वो आपका गेट हो, you know data को रीड करने के लिए, चाहे पोस्ट हो, अब आई मीन क्रिएट करने के लिए, चाहे वो आपका पैच पुट हो, चाहे वो आपका डिलीट हो, वो सारे रिक्वेस्ट आप axios की मदद से कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, आई होप अब आपको पता चल गया इन सिंपल वर्ड जो हम पहले फेच मेथड या जिसको हम बहुत लोग फेच एपीआई बोलते हैं, उसका एक अपग्रेडेड वर्जन axios है एंड उससे बहुत ज़्यादा सिंपल एंड बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। That's it. Alright guys, तो बहुत बातें हो गई, थ्योरी बहुत ज़्यादा हो गई। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस बताना चाहूँगा, अब हमारा नेक्स्ट टारगेट 5 लाख सब्सक्राइबर है। बहुत जल्द मैं रिएक्ट के ऊपर ई कॉमर्स वेबसाइट लेके आने वाला हूँ। आई नो आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो because I am super duper excited. मैं चाहूँगा गाइस हमारा जल्द से जल्द 5 लाख सब्सक्राइबर हो जाए क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ। एंड इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, टारगेट रखते हैं 1000 लाइक्स का। एंड ज्वाइन बटन एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा for awesome source code and premium services and all, ठीक है। एंड जो कुछ आज इस वीडियो में बताने वाला ऑलरेडी वेबसाइट पे मैंने सब कुछ अपडेट कर चुका है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसी बात पे वीडियो को एक लाइक एंड गाइस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड एंड में आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना आप स्टिल फेच एपीआई के साथ जाओगे या axios के साथ। ऑलराइट गाइस, तो सबसे पहले एक चीज़ मैंने आपको बहुत क्लियरली ये बोला था कि JavaScript के लाइब्रेरी में इसका काम है, ठीक है, like React, Angular and Vue.
बिकॉज ये एक पैकेज है एंड इन जनरल JavaScript में तो आप इसका यूज नहीं कर सकते, that's why we need to install Axios, ठीक है। एंड आपको कहीं नहीं जाना है, यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल Axios पे आपको क्लिक करना है। So here we have our Axios, आप देख सकते हो वीकली डाउनलोड बहुत ज़्यादा, सिंपली आपको उसको कॉपी करना है। तो सबसे पहले गाइस हमें रिएक्ट का एप्लीकेशन क्रिएट करना पड़ेगा एंड उसके लिए आप देख सकते हो we have a Vite, बहुत ही ज़्यादा ऑसम है, ठीक है। इसको मैं कंप्लीटली कॉपी कर रहा हूँ यहाँ पे, एक एक सेकंड में डायरेक्टली लिख देता हूँ एनपीएम क्रिएट, आपको लिखना पड़ेगा वीट एंड जो उसका लेटेस्ट वर्जन होगा, ठीक है। एंड then guys आपको अपना प्रोजेक्ट का नाम देना है, एप्लीकेशन का नाम, लेट से मैं लिख देता हूँ Axios React. And then guys अगर आपका एनपीएम वर्जन सेवन प्लस से ऊपर है तो आपको hyphen hyphen and then again hyphen hyphen and then template लिखना पड़ेगा, स्पेलिंग सही लिखना है। एंड then guys आपको रिएक्ट बनाना है कि व्यू में करना है कि किस में काम करना है, सेल्फ में, हमें रिएक्ट में करना है, तो मैंने रिएक्ट एप्लीकेशन लिख दिया। सिर्फ इतना लिखने, देखो गाइस मैंने सिर्फ एंटर किया और मेरा एप्लीकेशन बन गया। बनना है वो क्रिएट रिएक्ट ऐप बहुत ज़्यादा हो जाता। C D Axios N P M install आपको लिखना है एंड then simply अब आपको N P M run and then dev लिखना है। सो now guys ये मेरा काम हो चुका है। मैं सिंपली यहाँ पे N P M run and then dev लिख सकता था, लेकिन मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि अब मुझे क्या करना है, मेरे जो एन पी एम का पैकेज है इसको भी इंस्टॉल करना है इसके अंदर। And then N P M install Axios, simply आपको Axios को यूज़ करने के लिए लिखना है एंड this is it, मेरा काम हो गया है। सी एल एस क्लीन कर देता हूँ, N P M run and then dev, this is it. अब मेरा यहाँ पे काम हो जाएगा एंड इसका जो लोकल होस्ट है फाइव वन सेवन थ्री पे रन हो रहा होता है, इसको मैं हटा देता हूँ। एक बार यहाँ पे चलता हूँ पैकेज डॉट जेसन फाइल पे, तो बहुत क्लियरली देख सकते हो guys Axios React and then React DOM का मेरा वर्जन आप देख सकते हो, परफेक्ट, ठीक है। मैं चलता हूँ सोर्स पे, ऐप डॉट जेएसएक्स फाइल पे मैं चलूँगा, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ पे चल के मैं जल्दी से मेरा जो लोकल होस्ट फाइव वन सेवन थ्री है, फाइव वन सेवन थ्री आप देख सकते हो यहाँ पे, उस पर मैं चल देता हूँ। सो this is it, our हमारा जो वीट एप्लीकेशन है रिएक्ट एप्लीकेशन बन के रेडी हो चुका है। इसको मैं फिलहाल के लिए इस तरीके से गाइस साइड कर रहा हूँ, इसको भी मैं यहाँ से हटा दे रहा हूँ, परफेक्ट। अब देखिए ये जो कुछ भी है इसको मैं हटा रहा हूँ। तो सबसे पहले गाइस हमें Axios के थ्रू एक डेटा गेट करना है, ठीक है। Axios का काम है एपीआई को कॉल करना। सो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे पास एक एपीआई को कॉल करने का एक सिंपल सा डेटा होगा एंड वो ऑल राइट यहाँ पे है, तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, पेस्ट कर देता हूँ आप लोगों के लिए। सो ये डेटा है, ठीक है, मेरे पास ये एपीआई है, इसका डेटा मुझे चाहिए सिंपल। तो, तो सबसे पहले गाइस आप अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे मैंने बताया है how to use Axios in React with promises, ठीक है। तो अब हम मैं आपको बताऊंगा कि हम Promises की मदद से कैसे इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑल राइट, यूजिंग Promises लिख देता हूँ, ठीक है, using promises, perfect. Control S save कर रहा हूँ एंड मैं चाहूँगा कि जब मेरा एप्लीकेशन फर्स्ट टाइम लोड हो तभी ये चले, एल्स ना चले। So that's why we have by use effect, जब फर्स्ट टाइम चलेगा तो ही, and we have our dependency array, ठीक है। तो ये जो मेरा कॉल बैक फंक्शन इसके अंदर मैं Axios को कॉल करने वाला हूँ एंड मैं डायरेक्टली Axios को कॉल नहीं कर सकता, उससे पहले मुझे उसको करना पड़ेगा import. So we have by Axios and then from our Axios library, this is it. अब इस Axios की मदद से मैं यहाँ चलूँगा, Axios डॉट मुझे डेटा को रीड करना है, ठीक है। That's why we need to use get method and यहाँ पे मुझे उस एपीआई को कॉल करना होगा, ये जो मेरा एपीआई है सिंपल, एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ, दिस इज इट। अब मैंने कहा हम Promises देखेंगे, so promises is all about your dot then dot then dot then, बस वही है। एंड यहाँ पे अब मुझे रेस्पॉन्स मिल रहा होगा, ठीक है। सो यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन में इस तरीके से रख देता हूँ, यहाँ पे मुझे रेस्पॉन्स मिल रहा होगा। एंड ये जो रेस्पॉन्स है मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जहाँ पे बूम सी कितनी ईजिली, अब मुझे मतलब कंसोल डॉट लॉग लिखने की नीड ही नहीं है, मेरा ऑटोमेटिक काम हो जाता है, ठीक है। ऑलरेडी इसके ऊपर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दिस इज इट, बस आपको इस एपीआई को कॉल करना था एंड मुझे डेटा मिल चुका होगा, ठीक है। इस जगह पे मेरा डेटा जो भी मुझे यहाँ पे मिल रहा होगा, control shift and then I में चलना चाहूँगा। सो गाइस आप देख सकते हो मुझे use effect is not define करके बता रहा है, माई मिस्टेक। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ use effect. Alright guys, now everything is perfect. एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा अच्छे से एंड बूम गाइस सी, मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था, याद है कि axios में जब हम कॉल करते हैं तो हमें जेसन फॉर्मेट मतलब बाय डिफॉल्ट मिलता है एंड डेटा फोल्डर होगा एक। ये देखिए we have one data array, उसके अंदर मेरा सारा डेटा मुझे मिल चुका है। सो, इसका मतलब ये कि अब मैं रेस्पॉन्स डॉट डेटा अगर मैं कर देता हूँ तो मुझे अब सिर्फ और सिर्फ अगर आप ध्यान से देखोगे तो मुझे डेटा मिलेगा सभी के सभी। तो ये सारे के सारे डेटा मुझे मिल गए, कितनी ईजिली मुझे मेरा डेटा यहाँ पे मिल चुका है। अभी जो मेरा डेटा है गाइस इसको मैं यहाँ पे आपको लूप पे चला के दिखाता हूँ कितनी ईजिली हम चला सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऑब्वियसली ये जो डेटा है पहले मुझे उसको किसी स्टेट में स्टोर करके रखना पड़ेगा एंड उसके लिए obviously we have a use state, so we have a use state and ये जो काउंट है उसके बदले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेटा, ठीक है। एंड ये जो माई डेटा को मुझे कैपिटल में करना, सॉरी ये तो स्मॉल में ही रहेगा, ऑसम, ठीक है। एंड वो एक एरे है, सो एरे एम्प्टी एरे बना दी मैंने एंड ऑब्वियसली टॉप पे यूज स्टेट ऑलरेडी है, सो माई डेट ये सेट माई डेटा को मैं कॉपी कर रहा हूँ। अब मुझे इसकी बिल्कुल नीड नहीं है, उस पर मैं चल के ये जो मेरा रेस्पॉन्स डॉट डेटा है उसको मैंने स्टोर कर दिया। परफेक्ट, माई डेटा में मुझे मेरा डेटा मिल चुका होगा। सो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे my data dot map method चलाने वाला हूँ, सिंपल फैट एरो फंक्शन उसके अंदर एंड यहाँ पे गाइस मैं लिख देता हूँ मेरे पोस्ट जितने भी होंगे, ठीक है। एंड अब मैं जल्दी से यहाँ पे उसको डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ। मुझे क्या क्या मिल रहा होगा यहाँ पे, मुझे मिल रहा है ID, title and then body. So we have a ID, title and then we have a body post, ठीक है। एंड मुझे इक्वल टू देना पड़ेगा यहाँ पे, दिस इज इट. ये मेरा काम हो गया है, बहुत ईजी था। अब मुझे यहाँ पे रिटर्न करना पड़ेगा। देन गाइस सिंपली यहाँ पे मैं एक डिव यूज़ करता हूँ इस तरीके से, ठीक है। इसको मैं एक क्लास दूंगा जिसका भी फिलहाल मैं आपको बताता हूँ। Class name will be guys मैं लिख देता हूँ कार्ड, ठीक है। एंड यहाँ पे की आपको देना बहुत ज़्यादा जरूरी है and that will be our ID simple, ठीक है। इसके अंदर गाइस मैं एक एच टू यूज़ कर रहा हूँ जहाँ पे मेरा आ जाएगा सिंपल टाइटल एंड ठीक इसके नीचे वी हैव अ पैराग्राफ जहाँ पे आ जाएगा मेरा ये बॉडी। सिर्फ अगर इतना मैं लिखता हूँ सो गाइस अब आप देखोगे जादू, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा। So three two one and boom guys see मुझे मेरा डेटा आ गया है। देखिए कितनी ईजिली मुझे मेरा सारा का सारा डेटा आ गया with the help of Axios. And guys आप देख सकते हो कि मैंने थोड़ी देर पहले यहाँ पे ये जो एक क्लास नेम लिखा था कार्ड करके, ठीक है, app dot C S S के अंदर मैंने उसको पैडिंग दे दी एंड मैंने बॉर्डर दे दिया, that's it, simple, कुछ नहीं है एक्स्ट्रा। अगर मैं यहाँ पे लेके चलूँ तो we have this awesome border, ठीक है। लेकिन स्टिल मुझे इसको थोड़ा सा और बेटर दिखाना, तो मैं क्या करूँगा, जो मेरा ये टॉप पार्ट है वहाँ पे गाइस मैं क्या करता हूँ, जल्दी से एक और डीप यूज़ कर लेता हूँ। सो ये जो पोर्शन इसके बाहर मैं चलता हूँ तो मुझे क्या चाहिए बेसिकली यहाँ पे तीन चाहिए एंड कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया, ठीक है। आप सोच रहे होंगे ये तीन कैसे हुआ, तो गाइस मैंने कुछ नहीं किया, मैक्स विड्थ इतना दे रखा है, डिस्प्ले ग्रिड, टेम्पलेट कॉलम्स थ्री, मतलब तीन इक्वल डिप दे दी एंड गैप उनके बीच में इतना मैंने रख दिया, डेट्स it, ठीक है। अब मुझे क्या करना है गाइस, ये जो पर्टिकुलर सेक्शन इनकी थोड़ा सा मुझे इसको स्टाइल करना है, स्टाइल नहीं करना है, जैसे कि गाइस मुझे उतना ज़्यादा डेटा वहाँ पे नहीं चाहिए, मैं चाहूँगा कि मुझे सिर्फ जीरो से लेके फिफ्टीन बस इतना ही, इतना लिखने मात्र से आप देख सकते हो कितना ऑसम हो गया है। एंड जो मेरा डेटा होगा टू अपर केस कर देता हूँ, सिंपल कंट्रोल एस सेव, तो सारे अपर केस हो गए। एंड जो मेरा बॉडी है सेम बॉडी भी गाइस मुझे इतना ज़्यादा बॉडी का डेटा नहीं चाहिए होगा, सो मैं यहाँ पे चलता हूँ जीरो से लेके let's go with comma one fifty character, basically इतना। And I think one fifty is too much, let's go with hundred and this is it. So guys कितने ऑसम मेरा ये मेरा सारा का सारा डेटा मुझे मिल चुका है। Now we need to do the error handling, अब मुझे Error handling करना है, ठीक है। सो गाइस वो भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पे अगेन आपको आके we have a catch method इसके साथ ही, ठीक है। एंड then यहाँ पे सिंपली आपको इस तरीके से चलना होगा एंड इसके अंदर ही गाइस आपका फैट एरो फंक्शन आपको जो लगाना आप लगा सकते हो। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट हमें मिलता है, बेसिकली एक आर्गूमेंट आप कह सकते हो एरर करके, एंड इस एरर में मुझे सारा डेटा मिल रहा होता है। Control alt and then shift तो मुझे डेटा मिल जाता है। फिर से देखो कितनी इजीली मेरा कंसोल डॉट लॉग हो जाता है, कोई टेंशन ही नहीं है, दिस इज इट, ठीक है। एंड लेट से पोस्ट के बदले मैंने एक टी हटा दी यहाँ से, तो अब मैं अगर यहाँ पे चलूँगा, रिफ्रेश करूँगा, ऑब्वियसली मुझे डेटा नहीं मिल रहा होगा। हाँ, लेकिन अगर मैं इंस्पेक्ट पे चलूँगा तो आप देखोगे मुझे मुझे एरर मिल रहा है। देखिए Axios error and then we have this message बता रहा है request failed with the status code of four zero four. Obviously ये क्या है, मैसेज एरर, ठीक है। तो मैं अब क्या करूँगा, मुझे एक और यहाँ पे लगेगा मेरा सिंपल यूज स्टेट एरर, ठीक है, and it will be equal to your use state perfect. एक एम्प्टी एरर रख दे रहा हूँ इनिशियल, एंड ये जो सेट इज एरर है इसको मैं कॉपी करूँगा, सेट इज एरर, एंड यहाँ पे गाइस चल के ये जो मेरा एरर डॉट ये जो मेरा मैसेज उसको मैं पास कर दे रहा हूँ, दिस इज इट. तो अब मुझे जो मेरा एरर है वो यहाँ पे दिखाना है, मैं बहुत इजीली दिखा सकता हूँ इज एरर. तो our error if it is not equal to empty, मतलब एम्प्टी अगर नहीं है, ऑब्वियसली अगर एरर है तो एरर एम्प्टी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो ही तो मुझे क्या करना है, एच टू पे चलना होगा एंड या एच टू पे चलते हैं एंड यहाँ पे गाइस फिर से मुझे सिंपली जो मेरा इज एरर वाला जो ये है स्टेट वेरिएबल उसको पास कर देना है, डेट्स इट.
अगर एरर हुआ तो दिखाओ वरना मत दिखाओ, सिंपल है, बीच में एंड ऑपरेटर का काम उतना ही है। तो आप देख सकते हो request failed with status code of 404। देखो गाइस कितनी इजीली मुझे ये मिल गया है कि नहीं, कितना ज़्यादा ऑसम। यहाँ वही अगर मैं वापस इसको ठीक कर देता हूँ तो मुझे मेरा डेटा आ गया। ये जो आपको टॉप पे दिख रहा है बिल्कुल टेंशन मतलब मे बी सम रीजन है, बग है, बट चला जाता है वो, ठीक है। सो दिस इज इट. कितनी ईजिली हमने axios की मदद से देखा कि हम डेटा को कैसे गेट कर सकते हैं एपीआई का एंड उसमें Error handling कैसे कर सकते हैं, ठीक है। आप गेट के बदले पोस्ट, डिलीट, पुट कुछ भी यूज़ कर सकते हो, आपका ये काम हो जाता है। ऑलराइट गाइस, तो हमारा इसमें जो मैंने आपको दिखाया था ये मेरा काम हो गया। नाउ अब हम Error handling कैसे कर सकते हो मैंने आपको दिखा दिया है। Axios with async await already मैं यहाँ पे बना चुका हूँ। तो देखो गाइस, इसमें फिर भी मुझे थोड़ा सा लोगों को समझने में मुश्किल होता है क्योंकि सबसे पहले हम Promises यूज़ करते थे, you know, but ये थोड़ा सा डिफिकल्ट गया लोगों को। डेट्स वाई उन्होंने इसको और ओवरकम करने के लिए, इसको और सिंप्लीफाइड करने के लिए we have async await. Already इन सब के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो इसको मैं एज इट इज ही रखता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, अवेट, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है एंड मज़ा आ जाएगा इसमें। तो देखो guys, again we need a use effect, simple, ठीक है। Fat arrow, we have a call back function या फैट एरो फंक्शन, जो कहना कह लो, डिपेंडेंसी एरे आ गया है। So instead of calling Axios directly use effect के अंदर मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। क्यों ना हम एक फंक्शन को कॉल करें। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ get A P I data, this is it, control S save, मेरा काम हो गया, ठीक है। एंड आई थिंक यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, जी हाँ, परफेक्ट। अब मैं यहाँ पे चलूँगा, ये जो फंक्शन उसको मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ गेट ए पी आई डेटा इस तरीके से, and perfect, this is it. अब मुझे ये जो फंक्शन है इसको एसिंक बनाना पड़ेगा, ठीक है। सो एसिंक, परफेक्ट। एंड यहाँ पे मुझे एक रेस्पॉन्स मिलेगा जब मैं axios डॉट गेट की मदद से वो जो मेरा एपीआई है उसको कॉल करूँगा, एंड दिस इज इट, मेरा काम हो गया गाइस, बस इतना ही करना था मुझे यहाँ तो। सो now guys सिंपली आपको नीचे चलना है एंड देन अब ये जो वाला पोर्शन है ये वाला, इसको कॉपी करना है हमें क्योंकि डेटा को स्टोर करना जरूरी है ना। एंड अगर अब मैं अपने ब्राउजर पे चलता हूँ तो guys simply control S save कीजिए and oh my god, oh okay guys, क्योंकि Async Await है, हमने अभी तक यहाँ पे Promises को गेट नहीं किया है, सो आपको अवेट लिखना जरूरी है। सो अब अगर आप देखोगे बूम गाइस, ये मुझे मेरा डेटा आ रहा है एंड अगेन ये बहुत सारा, आई मीन बहुत ज़्यादा डेटा आ रहा है। सो गाइस क्या करते हैं कि ये जो मेरा मैप मेथड, इससे पहले मैं एक और स्लाइस मेथड यहाँ पे भी यूज़ कर देता हूँ। एंड मुझे ज़्यादा नहीं, मुझे खाली 12 डेटा चाहिए होगा, डॉट दिस इज इट, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो गाइस मुझे सिर्फ और सिर्फ 12 डेटा यहाँ पे मिल रहा है, कितना ज़्यादा ऑसम है, ठीक है। सो आप देख सकते हो गाइस कितना ईजी है axios की मदद से एपीआई को कॉल करना। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, we need to now tackle the error handling, ठीक है, क्योंकि कल के दिन अगर मैंने यहाँ पे कुछ रॉन्ग लिख दिया, आप देख सकते हो, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमें कुछ भी एरर थ्रो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे गाइस, अब Error handling करना Async Await में बहुत ज़्यादा सिंपल है। Again we have a try and then catch block. तो अब बहुत ज़्यादा सिंपल है, ये जो पर्टिकुलर डेटा है इसको मुझे ट्राई के अंदर ऐड करना है, सिंपल, दिस इज इट, कितना ज़्यादा ईजी है। एंड ये वाला जो पर्टिकुलर सेक्शन होगा उसमें मुझे क्या करना है, मेरा जो सेट इज एरर वाला जो अपडेटेड फंक्शन है उसमें उस एरर को पास कर देना है। So now if there is any error, ठीक है, तो वो ऑब्वियसली ये कैच कर लेगा उस एरर को एंड वो इसके अंदर सेट कर देगा, ऐड कर देगा। तो now is error तो मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में आपको दिखा रखा है इस तरीके से। सो बूम गाइस, अगेन मुझे मेरा एरर दिखाई दे रहा था। सो now guys कितनी easily with the help of async await try and then catch block हम axios का यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइस अब हम हमारा एकदम एंड पॉइंट पे आ चुके हैं जहां पे मैंने आपको ऑलमोस्ट सब कुछ बता दिया axios के बारे में। Now what is the best way to write Axios. देखो बहुत सभी लोग तो क्या करते हैं, सिंपल ये जो एपीआई है, ठीक है, हम क्या कर सकते हैं एकदम टॉप पे चल के एक सिंपल कॉन्स्ट एपीआई लिख के एंड then वहाँ पे हम हमारा जो एपीआई है उसको सिंपल इस तरीके से कॉपी करेंगे एंड यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। This is it. And जब वंस आपने इस तरीके से पेस्ट कर दिया तो आप उसको यहाँ पे कॉल कर सकते हो। यहाँ पे कॉमा कर दूंगा, टेम्पलेट लिटरल्स यूज कर रहा हूँ, A P I forward slash and यहाँ पे आपका आ जाएगा पोस्ट, ठीक है, सिंपल। एंड ये जो पर्टिकुलर सेक्शन होगा यहाँ पे आपको कुछ इतना हाई मतलब फालतू का नहीं करना है, वो जो आर्गूमेंट उसको एज ए पैरामीटर में यहाँ पे गेट करके यूआरएल ऐसे पास कर दूंगा। So now this is my complete URL and मैंने सिर्फ एपीआई रखा, बेस यूआरएल रखा, ताकि कल के दिन मुझे चाहे कमेंट गेट करना हो या किसी का सिर्फ टाइटल गेट करना हो या अलग अलग तो मैं कर सकूँ, ठीक है। सो अब इस तरीके से भी इसको कर सकते हैं हम। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ फिर भी मुझे मेरा डेटा आ रहा है। इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर दूंगा, देखो मुझे मेरा डेटा आ रहा है। तो ये एक तरीका था, लेकिन इसका एक और ऑसम तरीका भी मैं आपको बताना चाहूँगा जहाँ पे अब आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखना पड़ेगा, यहाँ पे भी आपको कोई डेटा पास नहीं करना पड़ेगा, खाली यहाँ पे अब आपको क्या करना है, इस तरीके से खाली पोस्ट लिख देना है। मतलब एपीआई तो मेरा ये है, मेरा बेस यूआरएल तो ये है, लेकिन उसके अंदर क्या, उसके अंदर मुझे सिर्फ और सिर्फ पोस्ट चाहिए। एंड वो मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं आपको दिखाता हूँ गाइस जेसन प्लेस होल्डर, ठीक है, इसको हटा के अगर मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो बहुत easily comma post comma comments album photos, इस तरीके से मैं डायरेक्टली लिखूंगा, मुझे मेरा डेटा मिल रहा होगा, मुझे कंप्लीट यूआरएल लिखने की नीड नहीं पड़ेगी। तो वो एक बेस्ट प्रैक्टिस है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा गाइस, अगेन यहाँ पे चलना पड़ेगा, सोर्स फोल्डर के अंदर न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हो जिसका नाम होगा axios डॉट जे एस, ठीक है। एंड आपको यहाँ पे वेट जब आप यूज़ करते हो तो मेक श्योर आप जे एस एक्स लिख देना। इसको मैं हटा रहा हूँ। देखो क्या करना है यहाँ पे, we need to import Axios जो हमेशा की तरह है। एंड then now अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक फंक्शन कॉल करना है, ठीक है, will be equal to यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ये Axios dot we have a create method इसके अंदर, एंड इसके अंदर मैं एक ऑब्जेक्ट पास करूंगा, ठीक है, जिसका नाम होगा base URL and it will be equal to guys your actual URL जो हम वहाँ पे लिखना चाहते हैं। अब इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, this is it. And उसको मैं एज ए डिफॉल्ट करने वाला हूँ, ठीक है। So default and then A P I, default इसलिए लिखा ताकि मुझे सिर्फ ए पी आई ना लिखूँ, उसको मैं axios या किसी भी दूसरे एलाइस नेम से इसको मैं गेट कर सकता हूँ। This is it, control S save. अब ये जो axios को मैं गेट कर रहा हूँ not from the original package but from our file जो जस्ट मैंने क्रिएट की axios, this is it. अब ये जो axios है वो ये वाला axios है।
And then dot get and base URL तो ऑलरेडी है वहाँ पे, एंड सिर्फ फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट, ये एकदम ऑसम, यहाँ पे कुछ नहीं, neat and clean, control S save. अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो request fail with status code, ये अब भी हमने थोड़ी देर पहले टैकल किया था। अगर यूआरएल में कुछ गलती है तो हमें वो एरर आ रहा है। And let me tell you guys कि हमारा ये जो यूआरएल है बेस यूआरएल एकदम परफेक्ट है। प्रॉब्लम ये है कि पोस्ट नहीं है, वो पोस्ट है, एक एक्स्ट्रा एस होगा यहाँ पे। एंड बूम गाइस, आप देखिए मुझे मेरा सारा डेटा आ चुका है, उसका आप बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, वो प्रॉपरली रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है बिकॉज फ्री है, मे बी डेट्स वाई जो भी हो। बट अब आप देख सकते हो कि कितनी ईजिली गाइस, ये देखो मतलब कितना ईजिली हमारा काम हो रहा है, ठीक है। इन सबको अगर आप छोड़ दोगे तो आप देखो कितनी easily with the help of Axios हम हमारा डेटा के साथ खेल सकते हैं, डेटा को गेट कर सकते हैं। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड यहाँ पे वंस अगेन ये जो यूआरएल है अपने वेबसाइट का सारा Source Code बिल्कुल फ्री में मैंने पोस्ट कर रखा, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, जितना था सारे हमने कवर कर लिए। अब आप नीचे कमेंट करके बताना कि अभी भी स्टिल आपको फेच एपीआई पसंद आया या आपको ये axios पसंद आया, ठीक है। एंड जितना हमने एडवांटेजेस देखा था आप देख ही सकते हो गाइस, जेसन को अब हमें यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, बाय डिफॉल्ट मुझे डेटा में डेटा मिल रहा होता है कितना ईजिली, ठीक है। एंड बताना चाहूँगा गाइस, एंड बहुत जल्द ई कॉमर्स वेबसाइट के ऊपर वीडियो आ रहा है using React JS. So guys मैं चाहूँगा कि जल्द से जल्द अब हम हमारा फाइव लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दें एंड उसकी खुशी में मैं उस प्लेलिस्ट को स्टार्ट कर सकूँ। ज्वाइन बटन को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड गाइस जब आप करोगे सब्सक्राइब तो राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, उसको हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.